जय हिंद दोस्तों, हम लोग CorporateAccounting में मैक्सिमम चैप्टर्स को कवर करते हुए आज से एक नया चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है banking companies account. Banking companies accounts या ACCOUNTING FOR BANKING COMPANIES। देखिए, जिस तरीके से एक व्यवसायी पूरे वर्ष में उसकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी से उसे क्या प्रॉफिट या क्या लॉस हुआ इसको जानने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाता है, ठीक इसी तरीके से banking companies भी वर्ष भर में होने वाले अपने ट्रांजैक्शन से अपना प्रॉफिट और लॉस जानना चाहती हैं। तो इस उद्देश्य से जब banking companies अपनी ACCOUNTING करती हैं तो उसको क्या कहा जाता है, banking companies accounts या ACCOUNTING FOR BANKING COMPANIES। अब बात आती है कि आखिर banking companies क्या हैं और बैंक क्या है। तो बैंक और banking companies की जब हम लोग बात करेंगे तो इनकी definition banking regulation act 1949, banking regulation act 1949 के सेक्शन 5B और सेक्शन 5C में इनकी Definition दी गई है। सेक्शन 5B में किसकी Definition दी गई है? बैंकिंग की Definition दी गई है। बैंकिंग की Definition क्या है? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन 5B में बैंकिंग की Definition दी गई। बैंकिंग का तात्पर्य एक ऐसी संस्था से है जो विनियोग के दृष्टिकोण से जनता से जमाएँ स्वीकार करते हैं और उन्हें मांग पर उन्हें जमा करने वाले व्यक्ति को या फिर उसके आदेशानुसार किसी अन्य व्यक्ति को भुगतान करने का वचन देते हैं। साथ ही साथ इनका मुख्य उद्देश्य जनता को ऋण देना होता है। अब अगर बात करें कि banking companies क्या हैं तो इसकी Definition कहाँ दी गई है? सेक्शन 5C में दी गई है। Definition किसकी? banking companies की Definition कहाँ दी गई है? सेक्शन 5C में दी गई है। banking companies का तात्पर्य ऐसी कंपनियों से है जो बैंकिंग व्यवसाय से संबंधित कार्यों में संलग्न है और ऐसे सभी संस्थानों को अपने नाम के आगे बैंक, बैंकर, बैंकिंग कंपनी शब्द लगाना अनिवार्य है। तो बैंक क्या है, जहाँ पर दो बातें विशेष तौर पर आती हैं। नंबर एक बात, वो जनता को ऋण देने के उद्देश्य से बने हुए हैं। नंबर दूसरी बात, विनियोग करने के उद्देश्य से जनता से जमाओं को स्वीकार करते हैं। जो हम जाते बैंक में डिपॉजिट करने के लिए तो बैंक उस पैसे का क्या करता है, उसको री इन्वेस्ट करता है कि हमने बैंक में इन्वेस्ट किया, बैंक ने उसको कहीं दोबारा कहीं अन्य जगह इन्वेस्ट किया, तो क्या री इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पब्लिक से डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करती है। फर्स्ट काम क्या है, लोन प्रोवाइड करती है। दूसरा, री इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पब्लिक से डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करती है। जो डिपॉजिट्स डिपॉजिटर को, जो डिपॉजिट कर रहा था उसको, या उसके ऑर्डर पर किसी अन्य व्यक्ति को पेमेंट करने के लिए बाध्य हैं, वो क्या है, बैंक है। अब अगर इसकी हिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग कि आखिर banking companies की स्टार्टिंग कहाँ से हुई और इसको कैसे कौन-कौन गवर्न करता रहा, तो अगर बैंकिंग कंपनी की गवर्निंग की बात करेंगे हम लोग तो शुरुआत में इसकी गवर्निंग जो थी वो 1860 बैंकिंग एक्ट के तहत होती थी। कहाँ से गवर्नेंस इसका शुरू हुआ था? सन 1860, जब बैंकिंग एक्ट के तहत इसकी गवर्निंग शुरुआत हुई थी इसकी। उसके बाद में फिर इसको बदल दिया गया तो 1913 के अंदर कंपनीज एक्ट के तहत, कंपनी अधिनियम दो उन्नीस सौ तेरह के तहत इसको गवर्न किया जाने लगा। ये इसके लिए नियम बना रहा था और इसी के द्वारा बनाए गए नियमों के आधार पर ये चल रहा था। लेकिन यहाँ पर विनियोजकों के हितों की रक्षा नहीं हो पा रही थी। इस वजह से वर्ष 1936 के अंदर इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट, अमेंडमेंट किए गए। फिर भी चीजें सही नहीं हो पा रही थी, फिर भी चीजें सही नहीं हो पा रही थी, विनियोजकों के हितों की रक्षा नहीं हो पा रही थी, अस्वस्थ प्रतिस्पर्धा थी आपस में। इस वजह से क्या किया गया, nineteen forty nine, 1949, 17 फरवरी, 17 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को बैंकिंग, banking companies एक्ट की स्थापना की गई, जो इन्फोर्स कहां से हुआ? इन्फोर्स हुआ 10 मार्च उन्नीस सौ उनचास से, यहां से ये लागू हो गया। उसके बाद में वर्ष उन्नीस सौ छियासठ के अंदर ये banking companies एक्ट जो था इसका नाम बदल करके क्या रखा गया, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। ना, ये अधिनियम वही रहा, नाम बदला गया जो banking regulation act, banking regulation act 1949 के तहत इसका नाम बदल दिया गया। और अब यही जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है इसी के तहत आरबीआई सारे रूल्स बनाता है और बैंकों को देता है। अब अगर हम बात करेंगे Accounting of banking companies, तो banking companies की जो ACCOUNTING होती है वो भी डुअल ACCOUNTING system के आधार पर ही होती है, लेकिन उनके यहाँ जो लेजर पोस्टिंग होता है उसका थोड़ा सिस्टम अलग है। जैसे आप कभी बैंक गए तो क्या आपने देखा कि जब आप विड्रॉल भरते हैं या फिर आप डिपॉजिट करने के लिए विड्रॉल करते, वाउचर भरते हैं, तो क्या कोई मैनेजर वहां पर जर्नल एंट्री करता है? नहीं, क्या होती है? डायरेक्ट पोस्टिंग होती है। एंट्री का कॉन्सेप्ट ही नहीं है बैंक में। तो फिर डुअल एंट्री सिस्टम कैसे हो गया? डुअल एंट्री सिस्टम की तो शुरुआत ही एंट्री से होती है और बैंक भी डुअल एंट्री सिस्टम के आधार पर ही ACCOUNTING करता है, तो फिर कैसे? तो बैंकिंग की जो ACCOUNTING system है उसको कहा जाता है slip accounting system. Slip accounting system, ये कौन सा नया सिस्टम है? स्लिप ACCOUNTING system का मतलब है जब आप बैंक में जाते हैं, मान लीजिए आपको डिपॉजिट करना है या विड्रॉल करना है, आपको चेक जमा करना है, आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है, आपको नेफ्ट करना है, आपको आरटीजीएस करना है, कुछ भी करते हो तो क्या करते हो? एक स्लिप भरते हो। क्या करते हो? एक स्लिप भरते हो। तो जो स्लिप आप भरते हैं उसी को क्या मान लिया जाता है? स्लिप को ही जर्नल एंट्री मान लिया जाता है। इसी को जर्नल एंट्रीज मान लिया जाता है। और इसी जर्नल एंट्री के आधार पर डायरेक्ट क्या की जाती है? पोस्टिंग करी जाती है। आप बैंक में पैसा निकालने के लिए जाओ, थोड़ी देर बाद खट से मैसेज आ जाता है, your account has been debited by, जो उतना भी कर रहे हैं, your account has been credited by. Direct posting करते हैं, वो जर्नल एंट्री नहीं करते। जर्नल एंट्री क्यों नहीं करते? क्योंकि आपने जो स्लिप दी थी उसी को जर्नल एंट्री मान लिया गया और वो वाउचर आपका संभाल के बैंक अपने पास कम से कम छह महीने तक रखता है। अगर कहीं पर आवश्यकता पड़ जाए, देखो जर्नल एंट्री भाई हम लोग अगर, अगर लेखाकार अन्य व्यवसाय में जर्नल एंट्री करते हैं तो इसी उद्देश्य से तो करते हैं कि कहीं आवश्यकता पड़ेगी तो हम यहां से इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे, तो जो आवश्यकता पड़े तो यहां से इंफॉर्मेशन निकाल लो। बात क्लियर? तो बैंकिंग की ACCOUNTING system को क्या कहा जाता है? स्लिप ACCOUNTING system कहा जाता है। स्लिप ACCOUNTING system कहा जाता है। पर्णी खतौनी विधि, पर्णी खतौनी विधि, ओके। स्लिप ACCOUNTING system, चाहे आप कुछ भी बैंक में करने जाते हो आपको स्लिप ही भरनी पड़ती है और उसके माध्यम से ही कार्य होता है। क्लियर हो गया? अच्छा, अब उसके बाद में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के तहत क्या गाइडलाइंस दी गई हैं banking companies को कि वैधानिक स्टैच्यूटरी प्रोविजंस क्या हैं किसी भी बैंकिंग कंपनी के लिए। बहुत ध्यान से सुनिए, most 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 and most important है बीकॉम स्टूडेंट्स के लिए और कंपटीशन में Commerce का कोई भी पेपर आप देने के लिए, Commerce ही नहीं बल्कि बैंक का कोई भी पेपर देने के लिए जा रहे हो तो मेरे द्वारा बताई जाने वाली ये अब बातें जो मैं बताने जा रहा हूं वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। नंबर एक बात क्या, किसी भी बैंकिंग कंपनी की कैपिटल में सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर ही हो सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर कभी नहीं हो सकते, नंबर एक। नंबर दो, किसी भी बैंक के पास में उसकी अथराइज्ड शेयर कैपिटल का 50% सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल होना चाहिए और सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल का 50% ही पेड अप शेयर कैपिटल होना चाहिए। मतलब अगर किसी कंपनी के पास में अथराइज्ड शेयर कैपिटल 2 करोड़ रुपए की है, ये अथराइज्ड अगर इतनी है तो उसकी सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल कम से कम 1 करोड़ रुपए की होनी चाहिए और फिर उसकी पेड अप शेयर कैपिटल कम से कम 50 लाख रुपए की होनी चाहिए। बात समझ गए? अथराइज्ड शेयर कैपिटल ये 100% हो गई, इसका 50% सब्सक्राइब्ड होना चाहिए और उसका 50% पेड अप होना चाहिए। बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाना चाहिए आपके। क्लियर? जी सर क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट, प्रत्येक बैंकिंग कंपनी को 31 मार्च को, 31 मार्च ऑफ ईच ईयर अपना फाइनल अकाउंट प्रिपेयर करना होगा। कब फाइनल अकाउंट अपना प्रिपेयर करना होगा? ईच ईयर 31 मार्च को पक्का है बनाना होगा। एंड नेक्स्ट पॉइंट, प्रत्येक बैंकिंग कंपनी को, प्रत्येक बैंकिंग कंपनी को सेक्शन 17 के तहत, सेक्शन 17 के तहत at the rate 25% of net profit transfer to statutory provident fund, वैधानिक संचय में, स्टैच्यूटरी प्रोविडेंट फंड में 25% ईच ईयर ट्रांसफर करना होगा। जब तक, कब तक, जब तक कि आरबीआई इस बात के लिए रोक ना दे, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सहमत लेकर के कि अब यहाँ पर आपको आवश्यकता नहीं है ट्रांसफर करने की। प्रत्येक बैंकिंग कंपनी प्रत्येक वर्ष में जितना कमाएगी उसका 25% स्टैच्यूटरी रिजर्व में, स्टैच्यूटरी प्रोविडेंट फंड नहीं है, स्टैच्यूटरी रिजर्व है, स्टैच्यूटरी रिजर्व में ट्रांसफर करेगी, वैधानिक संचय में ट्रांसफर करना अनिवार्य है। बात क्लियर है? प्रत्येक बैंकिंग कंपनी को अपने फाइनल अकाउंट्स चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा ऑडिटिंग करानी कंपलसरी है और ऑडिटिंग जब उसकी कंप्लीट हो जाएगी तो within 3 months of auditing, auditing के 3 महीने के अंदर अंदर ऑडिटिंग की 3 प्रतियां रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास भेजेगी और 3 प्रतियां कंपनी रजिस्ट्रार के पास भेजेगी प्रत्येक बैंक।
प्रत्येक तिमाही के तीसरे शुक्रवार को बैंक के पास में उसके एनडीटीएल की 75% नेट असेट्स उसके पास होनी चाहिए। प्रत्येक बैंकिंग कंपनी अपने फाइनल अकाउंट्स बदले हुए प्रारूप मतलब वर्टिकल फॉर्मेट में जो प्रारूप दिया गया है उसी के अनुसार ही तैयार करेगी, अन्य किसी फॉर्मेट में तैयार नहीं कर सकती है। तो उम्मीद है बैंकिंग कंपनी से रिलेटेड यह सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी यूजफुल होंगी। वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में आकर के जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देना और अपने उन दोस्तों के साथ में शेयर कर देना जो banking companies को अपने सिलेबस के रूप में पढ़ रहे हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में और वहां से देखेंगे कि फॉर्मेट क्या है बैंकिंग कंपनी में जब हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की बात करते हैं तब। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।